प्रूंज की तरह बढ़ते हैं जो की है नीडेरिया या इसको बोला जाता है सिलैंट रेटा क्या बोला जाता है सिलैंट रेटा भी बोला जाता है अब दोनों सब्सक्राइब मतलब जब समझ लोगे तो में फीचर जो है इस पाइलम का वो पता चल जाएगा आपको तो नीड़ेरिया जो है ग्रीक वर्ड से लिया गया है जिसका मतलब है कि नैटल बियर स्टिंगिंग सेल्स मतलब जो सुई, सुई होता है ना नीडल होता है नीडल की तरह नीडल को बि निडेरियन्स ठीक जिनके पास निडल हो नेटल हो नेटल नीडल जो भी बोलो बियर स्टिंगिंग सेल डसने का काम होता है इनका तुसलिए इनको निडेरियन बोते हैं तो अब आपको एक स्पेशल पीचर यहीं से पता चल जाएगा नाम से वो की क्या है कि इनके पास स्टिंगिंग सेल्स होते हैं दूसरा है सिलेंट्रेट्स यह एंसियन ग्रीक के वर्ड से लिया गया जिसका मतलब होता है हॉलो खाली और एंट्रॉन एंट्रॉन का मतलब होता है गट मतलब यहां पे एक हॉलो गट भी होता है तो दो स्पेशल पीचर तो आपको यहीं पता चले गए क्या पता चल गया हॉलो गट होता है और क्या होता है इनके पास स्टिंगिंग पैल सोते हैं बच्चो दो चीजे होती है ठीक पता चल गया तो ये तो मिठ गया तो ये दो चीजे होती है अब इनमें आते हैं सिय अनोमोन, स्कोरल, सहइड्रा, जेली फिश तो बहुत सारी चीजे जो हैं इनमें आती हैं किते सुन्दा सुन्दा से दिखते हैं ना अभी देखते हैं इनके पास और क्या नया आया है तो पहले ही हमने देख लिया था कुछ चीज़े नहीं आई है क्या नहीं आई है हॉलो गट और क्या नया आया है स्टिंगिंग सेल अब इनकी खासियत यही होती है स्टिंगिंग सेल होलो गट और आया है two cell layer मतलब अब ये क्या हो गए diploblastic हो गए two cell layer आ गया और है blind guard जिसको हम hollow guard भी बोल रहे हैं तो इनके पास two cell layer आ गया तो ये क्या हो गए diploblastic हो गए समझ में आया इनकी symmetry क्या होगी radial symmetry होगी radial symmetry होगी level of organization क्या होगा ये you meta joa होंगे मतलब you meta joa होने का मतलब होता है कि इनमे tissue level organization आ जाती है अगर tissue level organization नहीं आती है तो पैरा joa में आते हैं जो की क्या है porifera यहाँ पे tissue level organization आ गई है introduce हो गई है तो अब एक step आगे बढ़ गए पोरिफेरा एक step आगे बढ़ गए अब उन्होंने cell से टीशू बना लिया अब जब टीशू बना लिया तो cell के layer बना लिये कौन से layer बना है तिक लेकिन अभी भी इनके पास true silhouette नहीं है true silhouette नहीं है यानि कि यह a silhouette है क्या है a silhouette gut क्या है incomplete gut है क्यों क्योंकि mouth और NS का अता पता नहीं है एक blind gut है उसमें एक entry है only one entrance है अब चाहिए उसको mouth की तरह use करें या NS की तरह जब जैसा mode होगा वैसा use करेंगे तो एक blind gut या blind sack है इनके पास mostly niderians जो है वो carnivorous होते हैं all niderians mostly नहीं all क्यों carnivorous होते हैं मैंने पहले ही बताया था कि अगर समुंदर में रहते हैं तो खेती तो करेंगे नहीं किसको खाएंगे अपने से छोटे organism को खाके जिन्दा रहेंगे बराबर इसके अलावा कुछ photosynthetic endosymbionts को रखते हैं मतलब कुछ ऐसे protozoans जो photosynthetic हो या bacteria उनको अपनी body में जगे दे देते हैं फिर उनसे nutrition लेते हैं तो ये दो mode हो गया या to carnivorous होंगी या endosymbionts बना लेंगे photosynthetic organisms के साथ अब क्योंकि ये collagen का layer तो horifera में ही present था तो नीडेरियन में तो आएंगे ही आएंगे तो यहा collagen, actin और myosin present होते हैं इसके अलावा home box genes भी यहाँ पे present होते हैं इसके अलावा सबसे पहले nervous system का जो evolution हुआ है सबसे पहले नीडेरियन में हुआ है simplest type of nervous system पाया गया है इनमें और इनमें क्या होते हैं radial nerve fibers होते हैं throughout body radial nerve fibers होते हैं simplest type of neuron cells या neuron fibers जो हैं वो इनके पास present हैं बराबर बात यह सारी चीज़े समझ में आ गई अब देखो इसमें अगर hydra का example हम देखें तो हम क्या देख पाते हैं हम देख पाते हैं कि यह यहाँ पे एक blind sack है मतला एक bag या pouch की तरह से अंदर एक खाली जगे है खाली जगे है cavity है और इस cavity को हम बोल देते हैं gastro vascular cavity gastro vascular क्यों कह देते हैं हमारी body में जहां digestion होता है उसको ही तो हम gastro vascular gastro system बोलते हैं तो वैसे ही यहाँ पे जहां digestion हो रहा है वो किसी cavity में हो रहा है जब वो cavity में हो रहा है तो उस cavity को हम क्या बोल दे रहे है gastro vascular cavity हो बोल रहे है अब इस cavity का का काम क्या क्या होता है इस cavity का काम होता है पहला digestion का दूसरा circulation का तीसरा यह gases exchange में भी काम आता है चौ bipartite यह hydrostatic skeleton बनाता है कि этой स्केल्टन ऐसे होते हैं जैसे आपने होली में बलून्स मारे होंगे ना उठा के दूसरों को बलून्स में पानी अभी रेडियल नर्फ का मतलब पता चलेगा आपको देखना हां तुम्हें क्या कहीं थी बलून्स में कभी देखा है पानी भरा होता है एक तरफ दबाओ तो द धाथासे ःडिशा से हटके दूसरी जगह चला गया तो मूइमेंट होई वैसे हाइड्रोस्केल्टिक में भी मूवमेंत होती है अगर यहाँ पर कॉंस्ट्रेक्ट हुआ दो यहां पर यह ओंस्रेक्ट हुआ तो यह अंदर skelton जो की जल like होता है वो मूव करके इधा चला जाएगा तो यह जो हो रहा है दबाने से उसकी वज़़से ले फिर तैने इरिंस में मुव्मेंट होता है इंते इंटुड्यूस होता है यह हो गया आपका है do stat इसकेटन अब इन में लगबाग 11,000 इस्पीसीज जो है वो पाई जाती है और इन में जेनरली आते हैं जैली पिश, सी एनमन्स, कोरल्स, और हाइड्रो जोन्स अब आगे देखेंगे हाइड्रो जोन्स क्या है अब यह गैस्ट्रो वस्कुलर कैविटी का मैंने बताया कि एक ही माउथ होती है, सिंगल ओपनिंग अब यह ओपनिंग सराउंडेड होती है कुछ टैंटिकल से, इस तरह के कुछ प्रोजेक्शन होते हैं खेर लाइक कुछ प्रोजेक्शन होते हैं, इनको हम बोलते हैं, टेंटिकल्स, बराबर, अब इनको डीटेल में देखते हैं, हमने बात की थी कि यहां पर लेयर इंट्रोड्यूस हुई है कितनी लेयर दो लेयर इंट्रोड्यूस हुई है तो कौन-कौन सी एक बाहर जो की epidermis है उसके बाद जो इनका गैस्त्रोवस्कूलर कैविटी है उसको सराॉंड किये हुए गैस्ट्रोडर्मिस जो की किससे डराइव है जो की एंडोडर्म से डराइव है ठीक अब ईपीडर्म और इस गैस्ट्रोडर्मist और पाब विछ प्रिंच में जो लेयर है उसको हम बोल रहे हैं मीजोगलिया यह जैल लाइक है जैल लाइक हाइड़ोस्टाटिक स्केल्टन बनाता है तो यह हो गया आपका मीजोगलिया बराबर अब इस एपीडर्मिस में आपके कुछ नए नए सेल्स पाए जाते हैं जैसे नीडो साइट जो कि क्या है नीडो साइट ही वो सेल है जो इसको special बनाते हैं जिन में क्या कला होती है डसने की कला होती है जिनको हम क्या बोलते हैं stinging cell जो की डस लेते हैं नीडो साइट फिक ये epidermis में होती है जनरली ये सबसे ज़्यादा होती है माउट में और टेंटिकल्स के epidermis में सबसे ज़्यादा होती है ये नीडो साइट माउट के सराउंडिंग और टेंटिकल्स के epidermis में सबसे ज़्यादा होती है फिर इसके अलावा इसी epidermis लेयर में testis, ovary और जो बाकी चीज़े हैं वो य ये एक paramecium को इसने क्या कर रखा है एंगल्फ कर रखा है उसको digest कहा कर रहा है इस gastro-vascular cavity में तो ये समझ में आ गया digestion इसके यहाँ gastro-vascular cavity में होगा दो layers है diplo-blastic है अब हमने बात की कि यहाँ पे क्या है यहाँ पे एक नई चीज और introduce होती है क्या-क्या नई चीजें आ गई है उनकी एक list बनाते हैं पहले तो list बनाते हैं पहले तो है stinging cell जिनको हम बोल रहा है needle side diplo-blast layer आ गया है अभी तक simplest nervous system introduce हुआ है इसके अलावा एक और चीज जो आती है वो आती है epithelio muscular cell यह जो हैं यह epidermal cells में पाए जाते हैं epithelio muscular cell अब इन ही epithelio muscular cell की वज़े से hydra में एक movement आता है जिसको हम बोलते हैं hydro propulsion moment hydra propulsion movement क्या होता है कि यह पानी को धक्का दे के दे दे के आगे बढ़ते रहते हैं थोड़ा सा धक्का दी आगे बढ़ा थोड़ा सा धक्का दी आगे बढ़ा तो यह movement hydro propulsion moment जो है यह इनमें किसकी वज़े से आता है इन epithelomuscular cells की वज़ा से आता है epithelomuscular cells की वज़ा से आता है थिक समझ आया तो यह कुछ नई चीज़े इंटुडियूस होती है इनमें यह अंदर की तरफ जो endoderm में है अगर endoderm body cavity देखे जो की gastrovascular cavity में खुलती है तो इनके पास होते है nutritive muscular cells जो की आपको blue color से दिख रहा है यह nutritive muscular cells के पास छोटे छोटे फ्लैजला होते है और इन cells के पास होता है food vacuol और यही same digestion का तरीका है food vacuol क्या करता है पहले तो hydra जो कुछ खाता है like paramecium काया तो जो gastrovascular cavity होती है वहाँ उसके बारिक बारिक टुकडे होते है चर्निंग होती है चर्निंग के बाद मतलब दो तरह के digestion होते है यहाँ पर extracellular फिर intracellular digestion तो cavity में पहले churning होती है breakdown होता है छोटे particle में फिर वो food vacuole के थूँ intracellular digestion होता है समझ गए अब देखो यह है आपका hydro propulsion movement इस तरह से होता है और यह होता है epithelio muscular cells की वज़ा से क्योंकि यह बाहर epidermis में present है और constriction में help कर रहे हैं तो दो चीजे इनके movement में help करती हैं पहला hydro static skeleton दूसरा epithelio muscular cells समझ में आया हाइडरा अपनी जगह पर static होके move करता है जबकि अगर बात करें यह jellyfish की या फिर और इलिया की तो यह लोग क्या यह लोग swim कर सकते हैं लेकिन हाइडरा अपनी जगह पर ऐसा ऐसा करके movement करता है लेकिन movement होता है और वो movement होता है hydro propulsion movement ठीक अब मैंने क्या बोला था इनके पास जो है सबसे पहले nervous system develop हो गई थी सबसे पहले nervous system अगर most primitive form of nervous system पूछा जाए तो वो किसके पास आया था वो आया नीडेरियंस के पास नीडेरियंस के पास या बोला जाए सिलेंट रेटा के पास जो आपको नाम comfortable लगे वो बुला उसको दो दो नाम है इसके पास तो evolution of nervous system कहां से started हुआ वो स्टार्ट हुआ नीडेरियंस से अभी आप देख रहे हो ग्रीन कलर से एक network टाइप का क्या हुआ है फैला हुआ throughout body नहीं यह flame cell को नहीं possess करते हैं flame cell प्लैटी हलमेंतिस में होते हैं फ्लैट वार्म्स में होते हैं most primitive nervous system होता है इनके पास यह loose network होता है nerve fibers का और यह जो neurons होते हैं यह polar होते हैं या non-polar होते हैं यह जब आप animal physiology पढ़ोगे तो a polar non-polar neuron पढ़ लेना वहाँ पे तो यहाँ पे याद रखो neurons यहाँ पे apolar होते हैं या non-polar होते हैं समझ में आ गया अब हम चलते हैं इनके defense mechanism पे या बोले तो stinging cell जिनसे यह dust दूसरों को dust लेते हैं तो मैंने बोला कि इनके mouth पे या mouth के surrounding जो tentacles होते हैं उनके epidermis पे नीडो side cell पाय जाते हैं तो यह जो लालू-लाल के बीच में यह नीलू नीलू दिख रहा है बुलू बुलू दिख रहा है वो क्या है वो नीडो side cell है दिख रहा है आपको एकदम clear तो नहीं दिख रहा होगा पर दिख रहा होगा कि यह एक red layer है लाल लेयर है और इसके बीच में कुछ नीली नीली चीज़े पाय जा रही है तो यह जो नीली चीज़े हैं वो यहां पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं नीडो ब्लाट थ्रेड के form में होता है मतलब जो stinging जो main element होता है stinging करने के लिए वो कोईल होता है और थ्रेड की तरह लपेटा हुआ अंदर पड़ा रहता है जैसे ही कोई प्रे आ गया कोई फूड पार्टिकल आ गया या फिर कोई ऐसा उनको सेंस हुआ कि यह बंदा मेरे को हाम कर सकता है तो वो तुरन क्या करते हैं? अपने इस coiled thread को बाहर फेक के डस लेते हैं उसको या तो बांद के capture कर सकते हैं तो ये encourage में भी काम, encourage, encourage समझते हो, anchor करना तो encourage का भी काम होता है इनका, pray capture का भी होता है और कई बार क्या होता है कि ये stinging cells भी सिक्रीट करती है तो काफी time ये होता है कि जब कोई human swimmer या गोता को जिन को बोलते हैं deep sea में जाता है तो ये लोग उसको बहुत सारा ऐसा दस लेते हैं और उसके और उसमें venom होता है, समझ में आया, venom होता है तो वो जहरीला भी होता है जनरली ये काम jelly fishes करती हैं जो जितनी ज़्यादा सुन्दा दिखती हैं उतनी ज़्यादा दसल होती है अब देखो ये इस तरह से thread फेकते हैं, जैसे capture आया, तो इनने अपना thread ऐसे बाहर निकाल दिया venom भी secret करते हैं, ये आपका microscopic view है, देखो ये needle side बाहर निकला और इसने क्या secret किया, यहाँ पर venom secret किया और मैं कहूं यहाँ पर लिखा है कि box jelly fishes जो है, ये most venomous marine animal है, सबसे जहरीली समुंदरी प्राणी है, सबसे जहरीली समुंदरी प्राणी जो है, ये box jelly होती है, ये जहर निकालती है और कैसे, सोचो ये को human swimmer है, और ये उसका हाथ है, जैसे इनको पता चला कि ये उसका हाथ है, तो ये क्या तुरंत अपना thread इनके अंदर sting कर देंगे, और उसके बाद उस thread के through क्या secret करेंगे, venom secret करते हैं, ये काफी क्या है, जहरीला हो जाता है जूम व्यू देखो, अब एक बार और देखो, इस ग्रशेल को इस एक बार और देखो, तो ये नीडो साइट सेल है, इसके अंदर ये ये thread जो है, ये tube के फॉर्म में ये thread जो है, spirally arrange होती है, इस needle side में एक nucleus भी होता है, अब क्या है, ये operulum close रहता है, जैसे ही कोई prey आता है, ये operulum open हो जाता है, और ये tube जो है, छटक के बाहर निकल जाता है, और उसको अगर encourage करना होगा, prey को capture करना होगा, तो capture कर लेगा, अगर sting करना होगा, sting करेगा, venom देना होगा, तो venom दे देगा, तो अब जड़ा, इनको भी देख लो, अब इसमें दो form होते हैं, मैं बता रही हूँ, इनके body के दो form होते हैं, पहला होता है polyp, दूसरा होता है madusa, तो ये हो गया आपका polyp form, ये polyp form दिखा रहा है, जिसमें एक stalk है, और उपर क्या tentacles हैं, बीच में mouth है, अब polyp से madusa में transformation कैसे होता है, ये इसमें दिखा रहा है, ये जस्त उल्टा हो गया, अगर कोई चीज ऐसे है और ऐसा हो गया, तो madusa हो गया, polyp form में है, यू मुड़ गया, madusa हो गया, ठीक, तो अभी हमने बोला कि इनके पास दो cellular forms होते हैं, पहला polyp form होता है, दूसरा madusa, पर ज़रूरी नहीं है कि नीडेरियन के जितने classes हैं, वो उनमें समय polyp और madusa हो, हो सकता है, किसी में दोनों present हो, किसी में एक phase ज़्यादा दे तक present हो, दूसरा कभी-कभी आता हो, हो सकता है, दोनों में से कोई एक phase present हो, जिन भी एनिमल्स में, जिन भी नीडेरियन्स में ये दोनों phase बराबर present होते हैं, like polyp और madusa दोनों present होते हैं, तो पॉलिप फेज लीड करता है एसेक्शुल फेज को जबकि मडूसा फेज जो होता है लीड करता है सेक्शुल फेज को पॉलिप फेज जो है वो जनरली बडिंग या फ्रेग्मेंटेशन के थू अपना क्या करता है Medusa बनाता है जबकि Medusa Phage क्या करती है Medusa Phage Sperm बनाती है Oven बनाती है Fertilize होने दे एक्स्टरनल Fertilization यहां होता है Fertilize होते हैं फिर वो बनाते हैं Polyp समझ में आया अब difference क्या है यहां पर Polyp और Medusa लगवख Almost Similar Body Plants होते हैं पर Polyp के पास Mouth यहां तैन्टिकल्स यहां और नीचे जूड़ा हुआ स्टाउक होता है और यह polyp form जो होते हैं sasile होते हैं sasile का मतलग कि यह किसी एक जगे से जूड़े होंगे swim नहीं करते हैं movement नहीं करते हैं एक ही जगे पे उनका जो भी movement होगा उसी जगे पे होगा तो ये SACIL होते हैं, मतलब किसी Base से जुड़े रहते हैं और किस के तरू जुड़े रहते हैं, इस Stock के तरू जुड़े रहते हैं अब क्या होता है? मैंने बोला कि ऐसा होता है, और Medusa में ऐसा होता है तो जस्य ये वाला PORTION अगर सारा नीचे हो जाए तो यह बनाता है medusa form, medusa और polyp में difference क्या होता है, difference होता है mesoglia का, mesoglia कहां होता है, epidermis और यह epidermis है, और यह क्या है, इनका gastro dermis है, इसके बीच में जो layer पाई जाएगी, उसको हम क्या बोल रहे है, इसको हम बोल रहे है, mesoglia, ठिक, mesoglia बोल रहे है, तो difference mesoglia में कैसे आता है, polyp में यह थिन होती है, मतलब पतली होती है, polyp में mesoglia जो होती है, जबकि अगर हम देखें, producer form में, तो mesoglia ठिक होती है, कैसे, यहाँ पे देखो, यह mesoglia की light pink lining जो दिख रही है, बिल्कुल light pink, दो dark pink के बीच में, में एक light pink lining दिख रही है, mesoglia की यह वाली, वो यहाँ पे पतली है, और यहाँ पे, काफी मोटी दिख रही है आपको, है ना, तो आपको यह याद रखना है, कि polyp में mesoglia ठिन होती है, और medusa में mesoglia ठिक होती है, फिर से बोल रही हूँ, ठिक, अब देखो, धी में बोल रही हूँ, सविता सिंग जी की request आईए, धी में बोल रही हूँ, ठिक, ऐसा है, कि दो form होते हैं, या तो polyp होता है, पॉलिप होता है, और medusa होता है, बहुत सारे डीडेरियन्स ऐसे होते हैं, जिन में या तो polyp होगा, या medusa होगा, ठिक, तो polyp medusa दोनों हो सकते हैं, या दोनों में से कोई एक हो सकते हैं, पॉलिप जो होता है, वो सेसाइल होता है, मतलब मूम नहीं कर सकता है, जबकि मेडियूसा के पास अबिल्टी होती है, कि वो पूरे वाटर में स्विम कर सकती है, कहीं भी जहां मन में आए, वहां जा सकती है, आजार पंशी है, तो मेडियूसा आजार पंशी है, मेडियूसा क का क्या करते हैं जबकि मिडियुसा जो होता है वो सेक्शुल फेस को रिप्रेजेंट करता है मिडियुसा बना सकता है स्पर्म और ओवा दोनों बना सकता है जबकि पॉलिप क्या करते हैं बर्डिंग एंड फ्रेग्मेंटेशन के थुरू मेडियूसा को बनाते हैं तो अभी लाइफ साइकल हम आगे देखेंगे अब पॉलिप में क्या होता है जो मिजोगलिया लेयर होती है एपीडर्मिस और गेस्टोडर्मिस के बीच में वो पॉलिप में पतली होती है जबकि अगर हम मेडियूसा की बात करें तो ये लेयर जो है मिजोगलिया की ये मोटी होती है मेडियूसा के केस में एपीडर्मिस और गेस्टोडर्मिस के बीच में ये जो मिजोगलिया की लेयर होती है वह मोटी होती है मेडियूसा के receptive समझ में आ गयी बात कि करा नीच मेटोसिस्ट भी बोलते हैं और यह तह अब देखो पाुलिप की बात कर रहे हैं मैंने बात बोली की europa जो होते हैं जल्रोस नर्ली रीप्रिड्यूस करते हैं बडिंग के थ्रूँ या fragmentation के तुरू मीजोगलिया जो होती है थिन होती है और ये क्या होते हैं सेसाइल होते हैं इनके पास एक सिलेंडिकल स्टॉक होती है ये है आपका सिलेंडिकल स्टॉक ये बडिंग बना रहे हैं अपने किस के लिए? ये सेक्शूल रिप्रोडक्शन के लिए और जो टैंटिकल्स होते हैं वो माउथ को यहाँ पे ऐसे सराउंग किये होते हैं अब यही पॉलिप अगर उल्टा हो जाता है तो मीडियो सफ पॉम में आता है यहाँ पे मीजोगलिया की लेयर क्या होती है? थिक होती है यह स्विम करते हैं फ्लॉट करते हैं स्विम करते हैं और स्विम करते हैं इनका माउथ क्या होता है? अगर यह हाइडरा का पॉलिप फॉर्म है जिसमें माउथ उपर की तरफ है तो अगर यह मेडियो सब बन जाते हैं कि अजिए तो पिकते is नीचे की तरफ आता है तिक तो टेंटेकर और फेसिंग डाउनवर्ड हो जाते हैं डाउनवर्ड करते हैं जिए जाकर Elementary में एग और स्पर्म बनाता है और रिलीज करता है वाटर में तो मैंने एसेक्शुल मोड का क्या बतायता कि फ्रेग्मेंटेशन या बडिंग करके हो जाता है दूसरी बात यह जो यहाँ पर रिप्रोडक्शन होता है यहाँ पर भी जो हाइडरा है या जो भी निडिरियंस है वो हर्माफोर्डाइट होते हैं वापस से बोलती हूँ हर्माफोर्डाइट होते हैं क्यों हर्माफोर्डाइट होते हैं क्योंकि अपना स्पर्म भी एक ही बाडि में बनाते हैं ठीक एग बनाते हैं स्पर्म भी बनाते हैं अब फर्टिलाइजेशन यहाँ पर जो होती है वो होती है एक्स्टरनल फर्टिलाइजेशन यहाँ इसको बोलते हैं ब्रॉड कास्ट फर्टिलाइजेशन ब्रॉड कास्ट फर्टिलाइजेशन के चिला चिला के सबको बता दिया निकाल दिया एक को भी सपम को भी हो रहा है Fertilization सबको पता है। तो broadcast Fertilization है यह यहां पर एक का एग बहुत बहुत में जाता है ऐक R लावा बनाता है और नया सी अनिमोन बना लेगा नया हाइड्रा बना लेगा जो भी बनाना होता है इसको यह बना लेगा बराबर बात कि तो मैंने क्या कहा पॉलिप स्टेज जो पॉलिप स्टेज है वो पॉलिप स्टेज लीट करता है ये सेक्शूल स्टेज को और ये जो मड्यूसा स्टेज है वो सेक्शूल स्टेज को तिक पॉलिप हमेशा ये सेक्शूल बडिंग करके क्या बनाएगा मेड्यूसा बना सकता है जिन भी नीडेरियंस में पॉलिप मड्यूसा दोनों होंगे चांटे दोनों फेज़े आते हैं वहाँ पॉलिप बडिंग करके मेडियूसा बना सकता है ति अब मेडियूसा का काम होता है एक बनाना स्पर्म बनाना दोनों फिर यह इक्स्टरनली फॉर्टलाइज होते हैं जाई गोट ब्लस्टूला अब यहां पे जुर्फा बनता है उस ठीक अब यह प्लैनुला वापस से क्या बना लेता है सेटल डाउन होता है किसी सब्स्ट्रेटम पे या किसी बेस पे और फिर क्या बनाता है पॉलिप बना लेता है देखो किसी एक बच्चे ने कितनी अच्छी ट्विक बताई है मुबासीर गानी ने कि पॉलिप मतलब मिजोगलिया पतली मिडियूसा, M for मोटी, मिजोगलिया मोटी, very good यार अब देखो क्या है कि ये जो निडेरिया है ये चार क्लासेस में डिवाइड होते हैं अब उनका बेसिस क्या है वो बाद में देखेंगे ये एंथोजोवा पहला तो एंथोजोवा जिन में आते हैं हमारे हेक्सा कोरल या ओक्टा कोरल या बोले तो कोरल आते हैं सीपैंस आते हैं तो यहां पे कोरल आ रहे हैं सीएनमन आ रहे हैं सीपैंस आते हैं ये सारे किसमें आते हैं एंथोजोवन्स में आते हैं इसके बाद कुछ fire corals और hydra क्यूंकि Hydra तो hydro joao बोल सकते हैं क्याद रख सकते हैं Hydra है तो hydro joao याद रख सकते हैं हिसके बाद Cubo joao जिसमें आते हैं box jellyfish और syf zoao जिसमें áते हैं sea jellies ऑब चार classes हैं हैं Example नेखो पहला है Hydro Jun Hydro Jun का Example है Portuguese man Ova जिसको हम Paiselia भी बोलते हैं और दूसरा Example है Hydra अब इन में polyp और Medusa stage दोनों होते हैं और दोनों बराबर होते हैं तो हम इसके लिए याद रख सकते हैं PM is equal to H मतलब polyp भी है Medusa भी है, दोनों बराबर हैं ठीक, उसके बाद आता है साईफो जोए, साईफो जोँआ में मून जैलीफिश या और ही लिया जो भी हम बोलते हैं, पॉलिप भी पाया जाता है, मतलब मेडियूस पियो जादा तर पाये जाता है लेकिन polyp भी present होता है तो इसको हम याद रख सकते हैं साइफो जोप और S और क्योंकि Medusa ज़्यादा पाये जा रहा है तो सबसे पहले M आएगा फिर P आएगा polyp छोटा होता है तो इसलिए सबसे end में रखते हैं तो हम इसको याद रख सकते हैं साइपो जोवाँ में Medusa dominant करेगा polyp जो है वो बाद में सबसे छोटा सा polyp आएगा ठीक इसके बाद है क्यूंबो जोवा क्यूबो जोवा क्यूबो जोवा का एक्जाम्ट क्यूं बोलते हैं तो होता है वो Cộks चिप होता है इसका एक्जामपल हो जाएगा आस्ट्रिलियन बॉक्स जैलीफिशि जो मैंने पहले क्या बोला था हिए सबसे जासल रही साथम्यराव3 जैलीफिश होते हैं सबसे जासफे जादव होते हैं वह होते हैं प्यू harvest कि क्यूंकि recipe qo बोलते और क्यूंत जोबो शूर आजाता है और पॉलिपेज होता है इसलिए हम क्यों जोवा को क्या बोल रहा है सी एम मतलब क्यों जोवा में सिर्फ मेडियूसा फेज है समझाया आए उसके बाद है एन्थो जोवा एंथो जोवा जो है इनमें एग्जाम्पल आता है और इनमें मेडियूसा नहीं होती इनमें सिर्फ क्या होता है पॉलिप होता है इसलिए हम याद कर सकते हैं एंथो जोवा पॉलिप ए पी तो आप याद रख लो पी एम इस इक्वल टू एच एसम पी ए और एपी इतना याद रख लो एक क्वेशन आराम से बन जाएगा अब क्योंकि पॉलिप इसमें ज़्यादा होता है जब पॉलिप होगा तो एंथो जोगा क्या होंगे सैसाइल होंगे इसलिए कोरल्स जो होते हैं वो सैसाइल फॉर्म में मिलते हैं ऐसे एक क्लम्स मिलता है उनका कॉलोनाइज हो जाते हैं मूब तो कर नहीं सकते हैं फ्रेग बडिंग फ्रेग्मेंटेशन करेगा और पॉलिप है तो एक ही जगे रहेगा तो जब बडिंग फ्रेग्मेंटेशन करते हैं वो सारा उनके सराउंडिंग में होता है belong सिकटे होते जाते हैं और QRS के क्या बन जाते हैय गाँ अ neces बन जाते हैं पहार बन जा जाते हैं और इन ही m sum該 काई 200 कि अगर生 mort k Farm histori प्लैनर जो है वहाँ चल रहा है तो पंडित आपको बोल darf पहन लिए तो यह मुंगा वही पूरल होता है तो कूरल पॉलिप होते हैं सहसाइल होते हैं और कॉलोनियल होते हैं बराबर यह चीज़ हो गई आपकी